मा, मेरी मा नमस्कार, मदर स्टे पे आप सभी को हारदिक शुपकाम नाएं मा, माथे पर चान से बिंदी सजाए एक छोटा सा शब्द अपने आप में ही कितना सुन्दर लगता है जैसे इस एक ही शब्द में सारी काइना समा गई हो इससे बाहर कहीं कुछ भी नहीं दुनिया के सारे शब्द इसी एक शब्द में समा गई हो मा कौन होती है जो सिर्फ जन्व दे या फिर वो जो जीवन दे जैपुर में भी एक ऐसी मा है जो उन बच्चों को जीवन दे रही है जिनका इस दुन्या में और कोई भी नहीं वो है मनन चत्रुवेदी यशोदा बनकर मा के आचन में इन बच्चों को छिपाना आसान काम नहीं है लेकिन मनन को देख कर खुद यशोदा भी हैरान हो सकती है मनन एक नहीं दो नहीं बलकी करीब सो बच्चों की मा है असमा के चकपे है अपनी दुनिया सुर्मन संस्था की चार दिवारी में एक मा है और छोटे बड़े अंठाणवे बच्चे कोई किसी कूडे के धेर पर मिला था तो कोई अस्पताल में लावारेश छोड़ दिया गया मनन ने अपने हाथों से भुला बिसरा दिये इन बच्चों को सीने से लगा लिया ताकि इन बच्चों के माथे पर यतीम होने की इबारत चस्पा ना हो अपने आंगन में खेल रहे एक एक बच्चे के सर पर दुलार का हाथ फेड़ते हुए मनन कहती है मैं मा हूँ यही मेरा इन बच्चों से रिष्टा है सुर्मन के घर आंगन में कभी मा से बिछड़े किसी नन्ने बच्चे की किलकारी गुँचती है तो कभी कोई मासूम अपनी तोतली से आवाज में कोई कविता सुनाता है कर वन्मारा था, सत्र को पेचाणा था सीत उनकी रानी थी, भारत मारानी थी, हनूमान के सामीरा दसरजी के बेटे राम में भी राक राम मलूंग पलिके वि Bonnum अच्चे-अच्चे काम करूंग, सारे जिंग नाम करूंग इस तरी कभी मा तो कभी बेटी, कभी जीवन संगिनी तो कभी बहू। जिंदिगी के हर पड़ा पर महिलाएं समाज को नई दिशा देती हैं। लेकिन इन सब से अलग कुछ महिलाएं ऐसी भी होती हैं जो दूसरों की सेवा को ही अपना धर्म मानती हैं। मनन चतुरवेदी भी इनी महिलाओं में से एक हैं। इस मा ने अपना करियर छोड़कर बच्चों को पालने का वीड़ा उठाया। मासूम बच्चों की कोशिश के सफर में ऐसे लंभे भी आए जब इस मा को मायूसी ने आगे रा। वो कहती हैं जब बिना सोए और खाये मैंने लगातार पेंटिंग की तो ममता के भाव ने हौसला दिया। लेकिन मायूस तब हुई जब लोगों ने पेंटिंग की दाथ तो दी लेकिन किसी ने भी एक पेंटिंग भी नहीं खरी दी। लेकिन मेरे बच्चों ने हिम्मत भरा सहारा दिया और मैं फिर अपने काम में लग गई। मैंने 72 गंटे स्ट्रेच उसकल पेंगी तीन दिन तीन रात लगाता है पेंटिंग बनाई थी और इसके बद मैं शहर चेहर गुम की 24 गंटे पेंटिंग बनाती हूँ और मेरा ड्रीम है कि मैं 2500 बच्चों का घर कंप्लीट बना पाऊं उसमें दो फ्लोर हो गई भी चार फ् तो आची है तो कितनी प्यारी है तो कितनी अच्छी है तो कितनी भॉली है तु प्यारी प्यारी है को आँ पीज़िंग मैं है ये बन है काटों का तू फुलवारी है ओ माँ ओ माँ ओ माँ ओ माँ चलिए अब आपको मिलवात है एक ऐसी मा से जिसने उन बच्चों को पना दी जो कुदरत की मार भी छिल रहे हैं और जिने समाज में भी दुदकार दिया जी HIV पॉजिटिव बच्चों को पना दी है रश्मी कुछ चलने मासूम से इन फूलों की मुस्कुराहट में हजारों ऐसे दर्द चुपे हैं जिनके बारे में सोचते ही आखों से आसू आना लाजमी है जनम के साथ ही HIV जैसी बीमारी ने इनको माबाप के प्यार से महरूम कर दिया बच्चे भगवान का रूप होते हैं पर इन मासूमों के पास तो इंसानियत का व्यवहार करने वाले लोगों की ही कमी है पर कहते हैं ना मा सिर्फ वही नहीं होती जो जनम देती है बलकि बच्चों के प्यार से एक इस्तरी मा कहलाती है इन बच्चों की बेरंग जिन्दगी में भी रंग भरे इनकी बड़ी माने बड़ी मा जिनके दुलार भरे आचल ने इन मासूमों के अकेले पन को ठक दिया रश्मी ने चार बच्चों के साथ इस HIV होम की शुरुआत की थी पर आज पचास से भी अधिक बच्चों की शैतानियों से ये घर चहकता है रश्मी कहती है कि आज भी समाज में HIV के लिए जाग रुकता नहीं है लोग इन मासूमों को अपनाना ही नहीं चाहते हैं हम दो-तीन बार एक ओर्फिनेज में गए वहाँ पर हमने देखा कि बच्चे को बार-बार रिफ्यूस कर देते थे तो बड़ी क्यूरिसिटी होई कि ये बच्चे को रिफ्यूस क्यों कर देते हैं तो पता चला कि वो बच्चा HIV है तो HIV बच्चों को आप क्यों नहीं रख सकते कि वो नॉर्मल बच्चों के साथ HIV बच्चा नहीं रह सकता तो फिर हमने कुछ सुचा ये HIV कहा जाएंगे बस वही थौट प्रसेस रहा कि आप होम खोलेंगे तो HIV बच्चों के लिए ही खोलेंगे जिस तरह एक माँ अपनी बड़ी होती बच्चियों को जीवन के पहलूँ से मिलाती है वैसे ही रश्मी भी अपने घर की बेटियों को रसोई के गुर सिखाती है वो इनके साथ खेलती भी है जम के मस्ती भी करती है और होमवर्प ना करने पर एक मा की मीठी वाली डांट भी लगाती है वाव सही लिखो भाव वाव सही लिखो वाव विचार खा गए तो अच्छार खागा बीचार खागा है जाए तो अच्छार बच्चे जैसे हम घर में रखते हैं थोड़े सी प्रिकॉशन जादा इसले लेने पड़ती है कि इनकी इम्यून सिस्टम बहुत वीक है इन मासूमों के लिए भी इनकी बड़ी माही सब कुछ है चमज में चमज चमज में जीरा हमारी बड़ी मा लाखो में हीरा बच्चे कांच की तरह होते हैं जिनके जहन में जांकना मुश्किल नहीं होता है और रश्मी के साथ उनके लगाव को देखकर सिर्फ यही कहा जा सकता है मा तू मा है, रब की रब है, काबा है, धाम है, जुकता रब भी है, मा एक ऐसा नाम है मैं कभी बतलाता नहीं, पर अंधेरे से डरता हूँ मा, तुझे सब है पता, मेरी मा भगवान ना दिखाई देने वाले माता-पिता होते हैं, किन्तु माता-पिता दिखाई देने वाले भगवान होते हैं इन बच्चों को सिर्फ इसले छोड़ दिया गया, क्योंकि यह HIV-positive हैं लेकिन आज यह खुश हैं, यह हसते हैं, मुस्कुराते हैं, क्योंकि इनके पास इनकी बड़ी मा की आचलकी छाओं हैं बड़ी मा यानि रश्मी जी रश्मी जी ने दुनिया को भी यह बता दिया, कि HIV छुवा-छुच से नहीं फैलता चुवा-छुच से अगर कुछ फैलता है, तो हो है सिर्फ प्यार चलिए, फिलहाल देतें एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको मिलवाएंगे एक ऐसी मा से जिसने बच्चों के हाँ से कच्रे का जोला हटा कर कलम थमा दी